हलो दोस्तों वेलकम टू नीव ब्लोग आज देखरें मैं सामने एक पुराना कोईल है तो सिलिंग फेन का एक पुराना कोईल है तो इसको हम रिपेरिंग करना है बहुत बढ़िया से इसका ट्रिक बताएंगे किस तरह रिपेरिंग किया जाता है बहुत सब्धानी से कोई भी करेंगे दो स्टार्टिंग का होता हुथ दोर रॉनिंग का होता है तो हम इसका लीटिटो पूट गये था आपे आपको होगि कितना अअशां संटान में करना को दिक्कत नहीं है आपको निव आइंडिंग करने का भी धरकार नहीं कोज हमेला नहीं एक दम अब भी आसानी से कीजेगा तो चलिए यह मेरा पास लिड निगल चुका है तो आप इसको हम सीज के सहता से चेक करेंगा तो पहले इसको चाकू की सहता से इसको छिल ले रहे इंसुलेशन तो हटा देंगे कहें के फिर यह कंटिनुटिंग बताएगा नहीं तो सबसे पहले इसको चाकू की सहता से छिल लेते हैं तो चले चले तो हम इंसुलेशन तो छिल लिए हैं अब इसको हम चेक करेंगा सीरीज की सहता से के अधकी हैं तो यह देखिए बनेरा और यह अपका डूरनिंग में बता रहा है तो आपको सुना 6 बल्ब दखाई नहीं में दे रहा है तो ममें जो टेस्टिंग लाइट हो उससे भी flometric करूंए है तो ये देखें बता रहा है अलका-अलका थीजिए फार्इरिंग कर रहा तो यह देखिये ओके यह चलिएटेस्टिंग लाइट से भी आपको चेक करा दे रहे रहा हं तो उसमें जलेगा तो आपको मालम चल जाएका क्यी नहीं िदीकर जल गिया यह अपका स्टार्टिंग ओके है इसकา बूर्डी भी नहीं है इस देखिए अपका रनिंग कभी बताते हैं तो यह जेखिये रंशे ज्टेख्ञानी कभी मुआच करने से सिलिए लिगए पैंग। चेक किए कि यह अगर सोट उठ होगा तो यह बोल्टो पुरा फूल जल जाएगा तो फूल नहीं जला तो कोई दिक्कत नहीं है यह कोईल आपका ओके है तब इसका पहले क्या करना है सब सब पहले में इसको बानिस देंगे अब बानिस देने के बाद यह पेपर टो पूरा कोईलों इसको काट करना बनाना पड़ाएगा की क्यूंकि आपका इंहीं रिपात नहीं हो सकता है तो सब से पहले इसको हम बानिस दे देंगे तो हर पेपर वहम मμέunuz को रीर चलिक qui का बना रहे गाल न तो ये देग्ए पूरा फेपर हमें इसको बरनिद दे दिया है अब इसको लगवाद दो तिन घंटा छोड़ देंगे धूप में उसका बाद जब सूक जाएगा तभ इसको लिड निकालेंगे तो ये देग्ए पुराना लेट इसमें फसा हुआ था तो इसको हम निकाल दे रहे हैं अब इसको दू तिन घंटक बाद इसको छोड़ देंगे उसका बाद इसको लेड निकाले तो वीडियो बढ़िया लगाओ तो एक लाइक कर दिएगा